नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव एक बार फिर से Sanskrit की इस कक्षा में UP Board के कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व की कक्षा में हमने Sanskrit भाषा या गौरव अर्थात Sanskrit भाषा के गौरव के विषय में आप पर आपसे चर्चा की और हमने आपको बताया कि Sanskrit भाषा का जो साहित्य है वो बहुत ही विस्तृत है और प्राचीन है और Sanskrit भाषा जो है वो विश्व की प्राचीनतम भाषाओं में से एक है और यह भारत में बोली जाने वाली सभी आर्य भाषाओं की जननी भी है और इसका साहित्य बहुत विशाल और संपन्न साहित्य है। छात्रों, हमने आपको यह भी बताया कि Sanskrit साहित्य में बहुत सारे कवि और सारे प्राचीन ग्रंथ लिखे गए हैं और साथ साथ हमने आपको ये भी बताया छात्रों कि Sanskrit भाषा में कर्ता क्रिया का प्रयोग हम किसी भी स्थान पर करें वाक्य को क्षति नहीं पहुंचती है, जबकि Hindi अंग्रेजी में या Hindi और English में अगर आप क्रिया की जगह में कर्ता का प्रयोग और कर्ता की जगह में क्रिया अर्थात वर्ब के स्थान पर आप पर्सन का प्रयोग करेंगे और पर्सन के स्थान पर वर्ब का प्रयोग करेंगे तो पूरा सेंटेंस गलत हो जाता है। परंतु Sanskrit भाषा में ऐसा नहीं होता है। आप कर्ता क्रिया और पर्सन और वर्ब को कहीं भी किसी स्थान पर रखें, वाक्य को कोई हानि नहीं पहुंचती है। तो छात्रों, अब आज के इस अंश में क्या बताया जा रहा है उसको जानने के लिए आइए हम देखते हैं क्लास टेन Sanskrit सप्तमा पाठा Sanskrit भाषा या गौरवम का चतुर्था भाग। छात्रों, प्रस्तुत पाठ में भी गद्यांश का Hindi भाषा में अर्थ और संधि विच्छेद पर हमने प्रकाश डाला है। यहाँ पर यह गद्यांश जो है वो संस्कृति से लेकर धिक कुर्वन्ति तक है। तो ध्यान से सुनिए छात्रों। संस्कृते अर्थान गुणाश्च क्रोडीकृत्य शब्दानां निष्पत्ति यथा पुत्र कस्मात् पुत्र, यानी संस्कृत अर्थान यानी Sanskrit में अर्थों, गुणाश्च यानी और गुणों को, क्रोडीकृत यानी अपने में समाकर, शब्दानाम निष्पत्ति यानी शब्दों की निष्पत्ति होती है। यानी Sanskrit में अर्थों और गुणों को अपने में समाकर शब्दों की निष्पत्ति होती है। यथा यानी जैसे पुत्र कस्मात् पुत्र यानी पुत्र को पुत्र क्यों कहते हैं, कस्मात् पुत्र यानी पुत्र को पुत्र क्यों कहते हैं, क्यों कहते हैं किसी ने जाना नहीं, सुनिए ध्यान से।
पुम नरकात त्रायते असो पुत्र, यानी पुम यानी पुम नरकात, यानी वह पुम जो नामक बालक है वो क्या करता है, नरक से हमारी रक्षा करता है, इसलिए उसको हम पुत्र कहते हैं। ठीक है छात्रों, तो ध्यान से सुनिए कि पुम नरकात त्रायते असो, त्रायते असो में संधि है, त्रायते प्लस असो पुत्र, यानी आत्मजा कस्माद आत्मजा। तो वह कह रहे हैं कि पुत्र पुम नरका त्रायतो असो पुत्रा और आत्मजा कस्माद आत्मजा, यानी वह क्या कह रहे हैं कि पुत्र को पुत्र क्यों कहते हैं, तो क्यों कहते हैं, वह पुम नामक नरक से हमारी रक्षा करता है, इसलिए वह पुत्र है। और आत्मजा कस्माद आत्मजा, यानी कस्माद आत्मजा में संधि है कस्माद प्लस आत्मजा। आत्मज को आत्मज क्यों कहते हैं, तो उसके लिए भी Sanskrit में बताया जा रहा है कि आत्मनो जायते असो आत्मजा, यानी जो आत्मा से उत्पन्न होता है वही आत्मज होता है, क्योंकि जो आत्मज है वो हमारी आत्मा से उत्पन्न होता है, इसलिए वो आत्मज कहलाता है। और पुत्र जो होता है वो नाम पुम नामक नरक से रक्षा करता है, इसलिए वह पुत्र होता है। आगे सुनिए, सूर्य कस्मात् सूर्य, यानी सूर्य को सूर्य क्यों कहा जाता है, तो क्यों कहा जाता है, इसलिए क्योंकि सुवती कर्मणि लोकम प्रेयति अतः सूर्य, यानी सुवती सुवती कर्मणि यानी सोते हुए लोगों को वो क्या करता है, प्रेरित करता है काम के लिए। तो सूर्य को सूर्य क्यों कहा जाता है, वह लोक को कर्म में सुत अर्थात प्रेरित करता है, इसलिए वह सूर्य, यानी वह संसार को काम के प्रति प्रेरित करता है, इसलिए वह सूर्य है। आगे सुनिए छात्रों, कितनी सारी बातें बता रहे हैं ज्ञान की। सूर्य यदा नभो मंडलमारोहति प्रेरयति लोकम कस्मात् शेषे। नभो मंडलमारोहति में संधि है नभो मंडलम प्लस आरोहति। तो सूर्य यदा यानी सूर्य जब, नभो नभ यानी आकाश, मंडलम यानी मंडल, आरोहति यानी चढ़ता है। तो सूर्य जब आकाश मंडल में चढ़ता है यानी सूर्य जैसे जैसे ऊपर आता है, प्रेरयति लोकम, तब लोक को प्रेरित करता है यानी लोगों को प्रेरित करता है। कस्मात शेषे, क्यों सो रहे हो, यानी सूर्य जैसे जैसे ऊपर आते जाता है लोगों को काम के लिए प्रेरित करता है, कहता है कस्मात शेषे, क्यों सो रहे हो, उठो सवेरा हो गया।
उत्तिष्ठा वाती वाता, उत्तिष्ठा यानी उठो, वाती वाता यानी वाती यानी वाता, वाता यानी हवा, वाती यानी चल रही है, तो उठो हवा चल रही है। स्वास्थ्य प्रदायकम प्राण वायु गृहाण, यानी वो कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं आ गया हूँ, मैं ऊपर उठ रहा हूँ, आ गया हूँ, उठो, हवा चल रही है। स्वास्थ्य प्रदायकम, कैसी हवा चल रही है? जब सूर्य उगने को होता है तो स्वास्थ्य प्रदायक प्राण वायु बहती है, तो इसलिए वो सूर्य कह रहा है कि उठो, हवा चल रही है, स्वास्थ्यदायकम प्राणवायु को ग्रहण करो। यानी सूर्य जैसे आगने लगे तो हमको सोना नहीं चाहिए, इसीलिए कहा जाता है ब्रह्म मुहूर्त में उठना ही स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है और उठ के प्राणवायु को ग्रहण करना चाहिए, यानी अनुलोम विलोम करना चाहिए। तो उठो, हवा चल रही है, स्वास्थ्यदायक प्राणवायु को गृहाण यानी ग्रहण करो। नैतिक्यानि कर्माणि कुरु, नैतिक्यानि यानी जो डेली रूटीन के वर्क है उनको करो। तो नैतिक्यानि यानी नित्य प्रति के, कर्माणि यानी कर्मों को, कुरु यानी करो। इत्थम प्रेरियन यानी यह इस प्रकार की प्रेरियन यानी प्रेरणा देता हुआ, आकाशम आगच्छति यानी आकाशम प्लस आगच्छति, सूर्य आकाशम प्लस आगच्छति संधि हो रही है, अतः सूर्यति, इसलिए सूर्य है। तो सूर्य क्यों है? क्योंकि सूर्य कहता है कि उठो, मैं आ गया हूँ, हवा चल रही है, स्वास्थ्यदायक प्राणवायु को ग्रहण करो, नित्य प्रति के काम को करो। इस प्रकार की प्रेरणा देता हुआ वह आकाश में आता है, इसलिए वह क्या है? सूर्य है। आगे Sanskrit भाषा में ही बता रहे हैं, खगः कस्मात् यानी खग को खग क्यों कहते हैं? खग अर्थात पक्षी, तो पक्षी को पक्षी क्यों कहते हैं? क्योंकि खे आकाशे गच्छति अस्मात् खगः, यानी क्योंकि वह आकाश में गमन करता है, आकाशे गच्छति यानी आकाश में गमन करता है, गमन यानी आना और जाना करता है, इसलिए वह खग है, पक्षी है। ठीक है। एवं अर्थ ज्ञानाय व्यवस्थान्यासु भाषासु नास्ति। एवं अर्थ ज्ञानाय यानी इस प्रकार के अर्थ का ज्ञान व्यवस्थान्यासु यानी व्यवस्था अन्यासु भाषासु नास्ति, यानी अन्य भाषाओं में नहीं है इस प्रकार का ज्ञान। तो एवं अर्थ ज्ञानाय, यहाँ संधि एवं प्लस अर्थ ज्ञानाय, और व्यवस्थान्यासु में भी संधि व्यवस्था प्लस अन्यासु, और नास्ति में भी संधि ना प्लस अस्ति। तो अन्य भाषाओं में अर्थ ज्ञान के लिए ऐसी व्यवस्था नहीं है कि सूर्य को सूर्य क्यों कहते हैं और पक्षी को पक्षी क्यों कहते हैं। किसी भी भाषा में आपको नहीं बताया गया है, केवल Sanskrit भाषा में ही बताया गया है।
अव्युत्पन्नाः शब्दाः तेषामपि निरुक्ति निरुक्ति अर्थानुसंधानिकी भवत्येव इति नैरुक्ताः। भवत्येव में संधि है, भवती प्लस एव। तो अव्युत्पन्नाः शब्दाः, अव्युत्पन्ना यानी जो रूढ़ शब्द होते हैं, तेषामपि यानी उनकी भी, निरुक्ति यानी अर्थानुसंधान अर्थानुसंधानिकी यानी उनकी भी जो अर्थ को खोजने वाली निरुक्ति होती है, भवत्येव यानी होती है, एति नैरुक्ताः, यह निरुक्तकारों का मत है। यानी जो रूढ़ शब्द हैं उनकी भी अर्थ को खोजने वाली जो निरुक्ति होती है यह निरुक्तकारों का मत है। सर्वम नाम च धातुज माह इति शाकटायन उणादि सूत्रेषु एष प्रक्रिया वर्तते। तो सर्व सर्वम नाम च धातुज माह यानी सभी संज्ञाएं, नाम यानी संज्ञाएं, धातुज माह यानी धातु से उत्पन्न की गई हैं, इति यानी या, शाकटायन यानी शाकटायन ऋषि का मत है। तो सभी संज्ञाएं यानी सभी नाम जो है वो धातु से उत्पन्न कहा गया है, यह शाकटायन जी का मत है। उणादु उणादि सूत्रेषु एष प्रक्रिया वर्तते, यानी उणादि सूत्र जो है उसमें यह प्रक्रिया बताई गई है, यानी यहाँ पर यह प्रक्रिया विद्यमान है। इयं वाणी गुण तो अनणीयसी अर्थ तो गरीयसी, एकस्य श्लोकस्य षड षडर्था प्रदर्शिता नैषधे। यानी इयं वाणी यानी यह वाणी गुण तो अनगणीयसी, यहाँ संधि हो रही है गुण तो प्लस अनगणीयसी, अर्थ तो गरीयसी, एकस्य श्लोकस्य षड षड अर्था प्रदर्शिता नैषधे। यम वाणी यानी यह वाणी यानी यह Sanskrit की जो वाणी है वो गुणादि उसमें तो गुणों में स्थूल अर्थ से गरिमामयी है। ऐसा कौन बता रहे हैं? नैषध काव्य में एक एक श्लोक के छह छह अर्थ दिखाए गए, मतलब एक ही श्लोक के सिक्स मीनिंग्स बताए गए हैं। ठीक है, तो इसलिए बताया जा रहा है कि Sanskrit वाणी जो है वो गुणों में स्थूल और अर्थ से गरिमामयी है, क्योंकि नैषध काव्य में एक एक श्लोक के छह छह अर्थ दिखाए गए हैं। वांग्मय दृष्टया महीयसी भावतो भूयसी अलंकारतो वरीयसी सुधातो अपि स्वादीयसी सुधाशनान अपि प्रेयसी। तो वांगमनो वांग्मय दृष्टया महीयसी यानी साहित्य की दृष्टि से यह गरिमामयी है, भावतो भूयसी और भावों की दृष्टि से ये कैसी है? भावपूर्ण है। और अलंकार तो वरीयसी यानी अलंकारों की दृष्टि से बहुत सुंदर है। और सुधा तो अपि स्वादीयसी, सुधा तो अपि में संधि है, सुधा तो प्लस अपि स्वादीयसी, और अमृत के समान भी यह स्वादिष्ट है। और सुधाशना नाम अपि प्रेयसी, और देवता सुधाशनाम यानी देवताओं को भी प्रेयसी यानी प्रिय। तो साहित्य की दृष्टि से यह बहुत महिमामयी है, भावों की दृष्टि से भावपूर्ण Sanskrit है, अलंकारों की दृष्टि से बहुत सुंदर है और यह अमृत से भी अधिक स्वादिष्ट भाषा है और देवताओं को भी यह भाषा बहुत प्रिय है, ऐसा लेखक ने बताया है। अतएव जातक लेखका बौद्धा सर्वात्मना पालिम प्रयोक्तुम कृत प्रतिज्ञा अपि संस्कृते अपि स्वीयान ग्रंथान व्यरिरचन। एवं अतएव यानी इसलिए जातक लेखका, इसलिए जातक लेखका यानी जातक कथाओं के लेखक बौद्धाः यानी बौद्धों ने भी सर्वात्मनाम पालिम प्रयोक्तुम यानी इसी कारण जातक कथाओं के लेखकों बौद्धों ने भी, जिन्होंने पूर्ण रूप से पाली भाषा का प्रयोग ही किया है, करने के प्रतिज्ञा ली थी, प्रयुक्तुम कृत प्रतिज्ञा यानी उन्होंने केवल प्रतिज्ञा की थी कि मैं केवल पाली भाषा का ही प्रयोग करूंगा। अपि Sanskrit अपि स्वीयान ग्रंथान विरचन यानी उन्होंने भी Sanskrit में अपने ग्रंथों की बहुत अधिक रचना की है, जो कि कृत प्रतिज्ञा थे कि हमको पाली भाषा में ही रचना करनी है, उन्होंने भी Sanskrit भाषा में अपनी बहुत सारे ग्रंथ लिखे हैं। एवं जैना कव्या दार्शनिका अपि Sanskrit भाषा अपि स्वीकृतवंता, इसी प्रकार जैन कवियों और दार्शनिकों दार्शनिकों ने भी Sanskrit भाषा को भी स्वीकार किया। Sanskrit भाषा अपि में संधि है, Sanskrit भाषा प्लस अपि, तो जैन कवियों और दार्शनिकों ने भी Sanskrit भाषा को स्वीकार किया। यद्यपि ते विचारेषु विपक्षधरा एव आसन्, यद्यपि ते यानी यद्यपि वे विचारेषु यानी विचारों में विपक्ष धरा एव आसन यानी इसके विपक्षी थे या विरोधी थे कि वो Sanskrit को नहीं स्वीकारेंगे, फिर भी उन्होंने Sanskrit को स्वीकार किया। अस्याः काव्य भाषाया शब्दगतम अर्थ गतंच ध्वनि माधुर्यम श्रावम भाव श्रावम सुरंगना पद नुपुर ध्वनि माधुर्यम धिक्कुर्वन्ति। अस्याः भाषा काव्य भाषा यानी इसकी काव्य भाषा के शब्दगतम अर्थ गतंच ध्वनि यानी शब्दगत और अर्थगत ध्वनि की मधुरता, माधुर्यम यानी की मधुरता, श्रावम श्रावम यानी सुनते सुनते, सुरंगना पद नुपुर ध्वनि माधुर्यम धिक्कुर्वन्ति यानी सुनते सुनते देवताओं की स्त्रियों के पैरों के घुंघरू की आवाज की मधुरता को Sanskrit साहित्य के अध्ययन करने वाले लोग धिक्कारते हैं।
तो क्या बोलते हैं कि इसकी काव्य भाषा के शब्दगत और अर्थगत ध्वनि की मधुरता को सुनते सुनते देवताओं की स्त्रियों के पैरों के घुंघरू की आवाज की मधुरता को साहित्य के अध्ययन करने वाले लोग धिक्कारते हैं कि देवताओं की जो स्त्रियां उनके जो घुंघरू की आवाज है वो अच्छी नहीं है, जबकि संस्कृत साहित्य के जो गान है उसकी आवाज बहुत अच्छी है। तो छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में आपने जाना कि संस्कृत साहित्य बहुत वैशिष्ट्य है, बहुत ही अनोखा है, जिसको कि देवताओं को भी प्रिय है। तो छात्रों, इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस अंश में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aasvidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।